Welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं हरी मिर्च का ठेचा, जो कि महाराष्ट्र का फ़ेमस है ठेचा और महाराष्ट्रियन हर घर में ये पाया जाता है। लोग बहुत पसंद करते हैं इसे खाना। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने 10 से 12 हरी मिर्ची ले ली है। ये मीडियम तीखी है। आपको अगर ज़्यादा तेज़ चाहिए तो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा बड़ा चम्मच तवे पे ऑयल ले लिया है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे मैं
आठ से दस लहसुन की कलियाँ भी ले ली है और इसी के साथ यहाँ पे शेंग दाने ले लिए हैं मैंने दो टेबल स्पून। तो अब हम इसके बाद ऐड करेंगे हमारी हरी मिर्चें। हरी मिर्चें ऐड करने के बाद हम इसे चला लेंगे और गैस का जो फ्लेम है हमारा ये कम ही रखेंगे। हम इसे धीमी धीमी आंच पे ही कुक करेंगे। तो हम इसे अच्छे से चला लेते हैं ताकि ये जो इसका रॉनेस है मिर्ची का और लहसुन का ये निकल जाए। तो इसे हम तीन से चार मिनट तक ही कुक करेंगे, वो भी धीमी आंच पे। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने हाफ़ टेबल स्पून जीरा ले लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग जीरा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, बट ये परफेक्ट मेजरमेंट है। अब हम इसे चला लेते हैं। कुछ सेकंड के लिए चलाने के बाद अब हम इसे ढक देंगे और कुक करेंगे एक मिनट के लिए। सिर्फ एक मिनट तक ही हम इसे कुक करने वाले हैं। तो एक मिनट में जो हमारे लहसुन भी है ये भी बहुत अच्छे से पक जाएंगे और जो कच्चापन है मूंगफली का, शेंगदाने का, ये भी निकल जाएगा, लहसुन का कच्चापन भी निकल जाएगा। तो, तो हमारी सारी जो चटनी के इंग्रेडिएंट्स हैं ये अच्छे से कुक हो जाएंगे। ओवर कुक हमें इसे नहीं करना है। तो आप देख लीजिए जो मिर्चें हैं एक मिनट के अंदर ही ये ऊपर से आप देख के पता लगा सकते हैं कि ये कुक हो चुकी हैं और जो शेंग दाने हैं इनका कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम जो है ये बंद कर देंगे, गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए चार से पाँच मिनट तक रख देंगे। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, कितना ब्यूटीफुल कलर लग रहा है। तो ये ठंडा होने के बाद यहाँ पे ये इमाम दस्ता मैंने ले लिया है। तो अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो, तो आप मिक्सी के पॉट में भी इसे पीस सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने नमक ले लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से कूटेंगे और ये और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है अगर आप सिलबट्टे पे इसे पीसते हो तो, बट आजकल अवेलेबल नहीं हो पाता है। तो अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इमाम दस्ते में या तो मिक्सी के पॉट में इसे कूट लीजिए। इसे पाँच मिनट तक कूटने के बाद देखिए ये बाहर भी आ सकता है, तो मैंने इसे हाथ से कवर कर लिया है ताकि ये जो मिर्चें हैं ये बाहर ना आए, ध्यान रखिएगा। ये जो ठेचा होता है बहुत ही टेस्टी होता है। इसे आप रोटी, पराठा, दाल चावल या खिचड़ी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। जिन्हें तीखा खाना पसंद है उनको तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है ना आता है ये रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से ये मैंने इसे नहीं कूटा है क्योंकि इसका जो असली मज़ा है ये दरदरेपन में ही है। तो यहाँ पे जो हमारा ये महाराष्ट्रियन फेमस ठेचा मिर्ची का ये रेडी हो चुका है और आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching, bye bye and take care.